Hello and welcome to MasterPlus Education. Regulated power supply से रिलेटेड इतने सारे क्वेश्चन आ रहे बच्चों के कि सर हम इस टॉपिक को एग्जैक्टली तैयारी कैसे करें, क्योंकि थियोरेटिकल वाइज भी कंटेंट उतना अच्छा है नहीं, अवेलेबल नहीं है मार्केट में। एंड सेकंड चीज कि इसके जो क्वेश्चंस है वो भी ज्यादातर अवेलेबल नहीं है, चाहे आप जेबी गुप्ता उठा लो, चाहे आप यूथ पब्लिकेशन उठा लो, इन सब में भी बहुत कम क्वेश्चंस दिए हुए हैं, क्योंकि जनरल बात ऐसी है कि बहुत कम ही एग्जाम में ये वाले टॉपिक को टच किया जाता है। तो अब इसने स्पेसिफिकली लिख के दे दिया भाई साहब कि भाई हम तो Regulated Power Supply के ये ये टॉपिक हम पूछेंगे, तो अब हमें जो तैयारी करनी है वो बहुत स्पेसिफिक तरीके से करनी ही पड़ेगी। लगभग 15 से 20% आप मान लीजिए Regulated Power Supply and HVDC and HVAC के क्वेश्चन पूछे, 20% तो आप मान के रखिए। तो कहीं ना कहीं ये सिलेक्शन एंड नॉन सिलेक्शन के बीच में बहुत बड़ा रोड़ा बन सकता है, इसीलिए इसको निकालना अभी से जरूरी है। एंड में बिल्कुल तैयारी नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो कैसे करेंगे, चलिए शुरू करते हैं। रेगुलेशन की नीड क्यों होती है उसका एक लेक्चर मैंने डेमो लेक्चर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, वहां पे जाके वॉच कर लीजिए। बहुत प्यारे तरीके से मैंने बता के रखा है क्या क्या उसका एक्चुअल कनेक्शन है और उस कनेक्शन से किस हम किस तरीके से हम एक कांस्टेंट वोल्टेज के बारे में सोच सकते हैं, क्यों उसकी जरूरत है, यदि नहीं करेंगे तो क्या-क्या दिक्कतें आ जाएंगी हमारे इक्विपमेंट में, ये सब पढ़ना बहुत जरूरी है, वो उसमें बताया हुआ है। और जेनर की बेसिक कैरेक्टरिस्टिक भी मैंने बता के रखी है, प्लीज जाके वॉच कर लीजिए, तो एक बेसिक आइडिया लग जाता है। नेक्स्ट जब हम चलते हैं कि Zener regulated DC power supply, तो जब हम जेनर की कैरेक्टरिस्टिक पढ़ लेते हैं, क्यों वो पीएन जंक्शन से अलग, अलग है, क्या उसकी कैरेक्टरिस्टिक में अलग आता है, avalanche breakdown and Zener breakdown क्या है, यहां से क्वेश्चन बन सकता है। जब जेनर ब्रेकडाउन पढ़ते हैं तो कांस्टेंट वोल्टेज के बारे में सोचते हैं, है कि नहीं। तो उसी पे लगभग चार केसेस बनते हैं कि लोड रेजिस्टेंस वेरी किया, वो इनपुट वोल्टेज वेरी किया, दोनों फिक्स्ड हैं, दोनों वेरिएबल हैं, इस पे बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। तो अब आता है बच्चों के दिमाग में कि सर हम क्वेश्चन कहां से लाएं इसके, तो क्वेश्चन मार्केट में जनरली अवेलेबल ही नहीं है। अब वो टीचर नए नए फ्रेम करके दे सकते हैं, अदरवाइज पॉसिबल नहीं है। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए बड़ी जरूरत है यहां पे फैकल्टी की। देखो मैं अपने पेड पे करा रहा हूं, जो बच्चे पेड पे जुड़ना चाहते हैं डेफिनेटली हमसे जुड़, जुड़ सकते हैं। गवर्नमेंट एग्जाम है, बहुत अच्छी है, मेहनत करनी पड़ेगी, कंपटीशन बहुत तगड़ा चल रहा है। बाकी क्वेश्चंस के लिए आप प्रैक्टिस के लिए आप डेफिनेटली जो आपकी कॉलेज वगैरह में बुक्स वगैरह चलती थी वहां से ही आपको निकालने पड़ेंगे। वो बड़े क्वेश्चंस होते थे, उन्हीं में वो छोटे-छोटे कन्वर्जन करके देंगे, अदरवाइज कोई इसमें ज्यादा छोटे क्वेश्चंस मिल नहीं पाते जेई लेवल पे, ठीक। अब नेक्स्ट बात करेंगे कि भाई सीरीज एंड शंट रेगुलेटर क्या होता है यदि हम ट्रांजिस्टर का यूज करते हैं। तो अब यहां कहीं ना कहीं ट्रांजिस्टर का रोल आ जाता है। तो ट्रांजिस्टर की characteristic, transistor DC load line, transistor में current, common collector, common base, common emitter, इसके बारे में, और साथ ही साथ तीन इंपॉर्टेंट रीजंस, कौन कौन से, cut off, saturation, active region, कहां पे क्या यूज हो रहा है, सब हम वहां पे पढ़ेंगे, तो वो इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो ऑल एंड ओवर इससे ना ज्यादा तो क्वेश्चन नहीं, पर इसकी कैरेक्टरिस्टिक के बेस पे कि क्यों यूज किया जाता, क्यों जेनर से हम इसको कंपेयर कर सकते हैं, वो क्वेश्चन वहां से बनेंगे।
नेक्स्ट यदि हम बात करें आईसी ये सबसे इंपॉर्टेंट, यहां से यदि क्वेश्चन आएगा तो मोस्टली क्वेश्चन यहीं से फ्रेम होने वाले हैं। क्यों सर? इसका सर्किट डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके जो तीन से चार टाइप्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दो चीज आप ध्यान रखना। कैसे सर? आईसी में जब हम रेगुलेशन की बात करते हैं तो constant positive supply, constant negative, ठीक है, वोल्टेज की बात करेंगे, फिर एडजस्टेबल, ये तीन इंपॉर्टेंट है। अब इसमें अलग-अलग टाइप की आईसीज भी यूज, तो क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि यदि मुझे कांस्टेंट वोल्टेज सप्लाई की बात करें, कांस्टेंट पॉजिटिव सप्लाई की बात करें, तो मुझे कौन सी आईसी, तो सेवन एट एक्स एक्स यूज किया जाएगा। यदि नेगेटिव की बात करें तो सेवन नाइन एक्स एक्स यूज किया जाएगा। अब उसमें भी कई बार क्वेश्चन बनता है कि सेवन एट एक्स एक्स यदि मैं यूज कर रहा हूं और मुझे केवल पर्टिकुलरली पांच वोल्टेज की रिक्वायरमेंट है तो सेवन एट जीरो फाइव वो कैसे बनेगा, ये सब की पूरी टेबुलेटेड फॉर्म में स्टडी करनी जरूरी है। अब एडजस्टेबल की बात करें तो ये तो हो गया पॉजिटिव नहीं। अब एडजस्टेबल की बात करें तो L M three one seven is very important, इसकी पर्टिकुलरली प्रॉपर तरीके से बिल्कुल एनालिसिस करनी जरूरी है। गॉट it? तो ये आप जरूर चेक कर लीजिएगा, इसकी बहुत अच्छी एनालिसिस से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, ठीक है, डन। नेक्स्ट यदि हम बात करें बेटा ब्लॉक डायग्राम एसएमपीएस का, तो एसएमपीएस एक तरीके से पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का ही एक पार्ट है, बट यहां पे हमें ज्यादा इन डेप्थ तो नहीं, बट बेसिक बेसिक रूप से हमको सब कुछ पढ़ना पड़ेगा। क्यों एसएमपीएस की जरूरत पड़ती है? स्विच मोड पावर सप्लाई। और यदि मैं इसको ट्रांजिस्टर की तरह यूज करता हूं तो देखो स्विच की बात हो रही है तो कहीं ना कहीं कट ऑफ रीजन और सैचुरेशन रीजन, ये दो के बारे में पता होना चाहिए। एक्टिव रीजन में तो आपका एम्पलीफायर बात करता है ना, तो ये दो स्विचिंग कट ऑफ एंड आपका दूसरा कौन सा सैचुरेशन, ये दो रीजन अच्छे पता होना चाहिए। उन्हीं दो रीजंस का यहां पे सर्किट के फॉर्म में हम यूज करेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखने वाली चीज है, बेसिक तौर पे आपको पूरा एनालिसिस आपका होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है यदि आपका AC stabiliser using the tap changer. मेरे बच्चे कभी-कभी होता है कि बहुत हमारे महंगे महंगे इक्विपमेंट कनेक्टेड रहते हैं, चाहे हम हाउस होल्ड की बात करें चाहे हम फैक्ट्रीज वगैरह की बात करें, उन महंगे इक्विपमेंट्स को बचाना बहुत जरूरी होता है जब बिजली वगैरह गिर रही है एकदम से। बरसात का टाइम है, बिजली कड़कड़ाई, एकदम से बिजली का स्पाइक हुआ, वोल्टेज स्पाइक हुआ, वोल्टेज स्पाइक से ये जो आपके जो महंगे इक्विपमेंट्स है वो डैमेज हो सकते हैं, परमानेंट डैमेज हो, वाइंडिंग जल सकती है। इसीलिए वहां पे AC stabiliser using the tap changer हम लोग यूज करते हैं, तो उसको कहीं ना कहीं वो कंट्रोल करता है। उस कंट्रोलिंग के लिए एसी स्टेबलाइजर टैप चेंजर आपको पढ़ना जरूरी है। एसी स्टेबलाइजर एज वेल एज आपका टैप चेंजर ट्रांसफॉर्मर, दोनों की अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर होनी चाहिए। नेक्स्ट यदि हम बात करें सर्वो स्टेबलाइजर की, तो सर्वो स्टेबलाइजर क्या है? Servo stabiliser servo, uh, servo motor के मैकेनिज्म पे काम करता है। अब इसमें जो क्वेश्चन जो आपके बनेंगे वो बनेंगे इसके जो कनेक्टेड इक्विपमेंट्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, जैसे बक बूस्ट आपका इसमें कनेक्टेड रहता है, आपका डिमर स्टेट आपका इसमें कनेक्टेड रहता है, तो इनके कंबाइन करके क्वेश्चन बनते हैं।
क्यों यूज करते हैं, क्यों बाकियों से बेहतर है, क्या कैरेक्टरिस्टिक है, ये सब। तो ऑल एंड ओवर ये सब टॉपिक आपको एक मीडियम लेवल पे सब कुछ पढ़ना है, ज्यादा इनडेप्थ भी नहीं जाना है, ज्यादा छोड़ना भी नहीं है, एक प्रॉपर तरीके सोच समझ, सोच समझ के पढ़ना है। तो ये है पूरा रेगुलेटेड पावर सप्लाई का बिल्कुल, अ, बोल सकते हो कि एक सच। और इस, अ, इसमें यदि आपको अच्छे से महारत हासिल कर लिए, हाथ से ही लग जाइए इस टॉपिक को पढ़ना, बाद में दिक्कत हो जाती है। कॉलेज लेवल पे कोई भी बुक आप उठा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ज्यादा इंडेप्थ जाने की जरूरत नहीं है, इसमें मोटा मोटा लेवल पे कर सकते हैं। और यदि वो नहीं कर पा रहे हो, आपको कहीं पे लग रहा है कि यार फालतू में परेशान होंगे, कहां 300-400 रुपए की किताब खरीदेंगे, आप बहुत ही कम प्राइस में आप हमारे कोर्सेज ले सकते हैं। यदि जेईई की करना चाहते हैं तो अठारह सौ निन्यानवे रुपए है बेटा, आज ही जाके परचेज कर लीजिए, लेट मत करिए। बहुत अच्छे तरीके से लेक्चर कवर्ड है, बच्चों का रिस्पॉन्स भी आप देख सकते हो चैनल पे। चौदह सौ उनचास केवल और केवल जेई के लिए है। यदि केवल कोई बच्चा जेई के लिए तैयारी करना चाहता है, पांच, चार सौ, पांच सौ की तो किताब आती है कोई एक बेसिक इलेक्ट्रॉनिक, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक, वो खरीद के तैयारी करोगे एक, एक चैप्टर की, उसमें तो आपका हम इतना सारा चीज दे दे रहे हैं, इवन रीजनिंग भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं। नेक्स्ट यदि हम बात करें कि पंद्रह सौ उनचास रुपए में आपको एई वाले सब्जेक्ट मिल रहे हैं और पांच सौ उनचास रुपए में आपको पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज मिल रही है। तो पूरा बिल्कुल खदान हमने यहाँ पे इकट्ठा करके रखी है आप लोगों के लिए कि आपकी तैयारी कहीं पे बाधित नहीं होनी चाहिए। आप मास्टर प्लस के साथ जुड़ के बिल्कुल निष्फिक्र होकर आप तैयारी कर सकते हैं और आप अपने पाथ में आगे बढ़ सकते हैं। So thank you so much, love you all, tata bye bye. जल्दी से परचेज कर लीजिए क्योंकि प्राइस फिर से हाइक हो सकती है। Stay tuned with us, thank you so much, love you all, bye bye.